घर-घर में बनने वाली आज मैं बना रही हूँ बहुत ही बेसिक सी सब्जी मसाला पनीर पालक, और ये बिना लहसुन प्याज की है, बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होती है। अगर आपने इस तरह से palak paneer कभी ट्राई नहीं किया ना तो एक बार ट्राई करके देखिएगा, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आपको टेस्ट आएगा या फिर उससे भी बहुत बढ़िया। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मसाला पनीर बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर फुल फैट दूध लिया है। फुल फैट से पनीर अच्छी बन करके तैयार होती है। आप चाहे तो भैंस का भी दूध ले सकते हैं। दूध की क्वांटिटी मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर ली है और दूध को अभी हमें यहाँ पर बॉयल नहीं करना है, लेकिन अच्छा गर्म करना है। एक बार दूध गर्म हो जाएगा, हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून दरदरी कूटी हुई धनिया, हाफ टी स्पून से थोड़ा कम ही है यहाँ पर काली मिर्च कूटी हुई, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स। अभी यहाँ पर सारी चीज़ों को एक बार मिक्स करना है आपको अच्छे से। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा देन हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच ग्रेट किया हुआ गाजर, साथ ही एक चम्मच इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच पुदीना के पत्ते जिसे मैंने बारीक बारीक ही चॉप किया है। फ्लेम को अभी इस स्टेज में मीडियम टू हाई पे रखेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए बॉईल करेंगे। जब इसमें अच्छा सा उबाल आने लगेगा तब हम इसमें ऐड करेंगे विनेगर वाला पानी, जिसमें मैंने दो टेबल स्पून विनेगर लिया था और दो टेबल स्पून पानी को मिक्स कर लिया था। थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और यहाँ पर पनीर बना करके तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पनीर है, छेना है, वो अलग हो गया है और पानी हमारा ग्रीन कलर का हो गया है। तुरंत ही अब हम क्या करेंगे, सूती के कपड़े में इसे छान करके अलग कर लेंगे। और ये जो पनीर है ना, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। आप इसे ऐसे ही हल्का सा नमक डाल करके खा सकते हैं या फिर इस पनीर से आप जो भी सब्जी बनाएंगे वो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी। तो मैंने इसमें थोड़ा सा और ठंडा पानी डाल दिया ताकि इसमें जो भी खट्टापन हो विनेगर वाला वो निकल जाए। और अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से एकदम टाइट करके बांध देंगे। दो प्लेट ले लेंगे, उल्टा करके इसे रख देंगे और किसी भारी चीज़ से इसे दबा देंगे। मैं यहाँ पर अपना खलबट्टा ले रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा भारी है। और इसे दबा करके तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, उससे ज़्यादा मत छोड़िएगा। अगर उससे ज़्यादा छोड़ेंगे ना तो पनीर हमारी हार्ड बन करके तैयार होगी। दस से पंद्रह मिनट छोड़ेंगे, पनीर बहुत ही अच्छी एकदम सॉफ्ट बनेगी और एकदम मलाईदार लगेगी खाने में। इधर मैंने एक मुट्ठी पालक लिया है, इसे मैंने अच्छे से धो करके दो तीन पानी से साफ़ कर लिया है। अब हम यहाँ पर पालक को ब्लांच करेंगे। जैसे ही हल्का सा पानी गर्म होगा हम इसमें पालक ऐड करेंगे, पाँच से छः बादाम ऐड करेंगे और साथ ही पाँच से छः काजू ऐड करेंगे। इससे जो ग्रेवी है ना बहुत ही अच्छी बनती है palak paneer वाली, क्योंकि हम इसमें लहसुन प्याज कुछ भी यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो हल्का सा काजू और बादाम ऐड करेंगे तो ये थिक बन करके तैयार होगी। जैसे ये हल्का सा सॉफ्ट पड़े ना पालक यहाँ पर, हम क्या करेंगे, इसे तुरंत ही निकाल लेंगे। आपको यहाँ पर इसे बिल्कुल भी बॉयल नहीं करना है।
और जो हमने गर्म पानी में ये बादाम ऐड कर दिए थे ना, इससे इसके छिलके जो है ना एकदम सिकुड़ गए हैं। तो इसके छिलके आप चाहें तो हटा भी सकते हैं या फिर छोड़ भी सकते हैं। हटा देंगे तो palak paneer का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। जैसे ये हल्का ठंडा हो जाएगा, हम क्या करेंगे, इसे पीस करके तैयार करेंगे। पालक को अभी एकदम यहाँ पर फाइन पीस करके तैयार करना है। अगर पीसते पीसते अगर आपका मिक्सर थोड़ा भी गर्म हो जाता है तो आप क्या करें, इसमें एक दो आइस क्यूब ऐड कर दें। उसके बाद आप यहाँ पर पालक की प्यूरी बना करके तैयार करें। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम ब्राइट कलर का हमारा पालक का प्यूरी बन करके तैयार हुआ है। तो यहाँ पर अभी सारी चीज़ें हो गई है, तो अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। दस मिनट यहाँ पर हो गए हैं और जो पनीर है हमारा अच्छा सेट हो गया है। आप देख सकते हैं ये पनीर कितना ज़्यादा अच्छा एकदम कलरफुल मसालेदार पनीर लग रहा है। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं खाने के लिए, उन्हें बहुत पसंद आएगा। अब मैं यहाँ पर इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ। आपको देख करके ही पता चल रहा होगा ये जो पनीर है कितनी हमारी मलाईदार और एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है। एक मैं आपको यहाँ पर दबा करके भी दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं ये जो पनीर है कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, एकदम स्पॉन्जी पनीर हमारी बन करके तैयार हुई है। चलिए अब बनाते हैं मसाला पनीर पालक। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक चम्मच पैन में तेल ऐड कर दिया और एक क्यूब बटर का। जैसे ही बटर मेल्ट हो गया, हाफ टी स्पून जीरा, दो तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च और हींग ऐड किया। एक चम्मच अदरक कूट करके इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही दो हरी मिर्ची मैंने यहाँ पर बारीक चॉप करके ऐड कर दिया। सारी चीज़ों को यहाँ पर हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच बेसन। बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं ना, तो इससे ग्रेवी में एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाएगी और बहुत ही बढ़िया हमारी palak paneer बन करके तैयार होगी। बेसन को एकदम हल्के आंच पर भुनेंगे थोड़ी देर के लिए। उसके बाद मैंने लिया यहाँ पर वन बाय फोर कप दही। दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। इसमें ऐड कर देंगे वन बाय फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और साथ ही आधा छोटा चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे से फेंट लेंगे और फ्लेम को एकदम यहाँ पर लो पे कर देंगे और ये जो दही वाला मिक्सचर है ना, तड़के में ऐड करेंगे और कंटिन्यूअसली इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। फ्लेम को एकदम यहाँ पर लो पे रखना है, नहीं तो जो दही है ना फटने लगेगा। तो आप ध्यान से एकदम फ्लेम को लो पे रखिएगा और तब तक के लिए यहाँ पर दही को भुनना है ना, जब तक कि इससे अच्छा सा तेल ना छूटने लगे। जब तेल छूटने लगेगा हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी पालक की प्यूरी। अब जो हमने पनीर बना करके रखा था ना, उसका पानी बचा था, वही पानी हम यहाँ पर ग्रेवी में यूज़ करेंगे। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिससे कि सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी और घर में पनीर बनाने का ये भी फ़ायदा है। तो मैंने यहाँ पर तकरीबन आधा कप के करीब पानी ऐड किया है, साथ ही इसमें नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ग्रेवी यहाँ पर पतली लगे, गाढ़ी लगे तो उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा पैन लेंगे, उसमें ऐड करेंगे एक चम्मच घी।
और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे पनीर, मसाला पनीर जो हमने बना करके रखा था। और इसे हल्का सा सौटे करेंगे, बहुत ज़्यादा इसे सौटे नहीं करना है, हल्का सा सौटे करेंगे ना तो ये जो palak paneer है ना बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है खाने में। वैसे ये ऑप्शनल है। और जैसे ही ग्रेवी में उबाल आ जाएगा हम पनीर ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करेंगे। यहाँ पर अब एक और बात, पनीर को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एक से दो मिनट ही पकाना है। बहुत ज़्यादा पका देंगे यहाँ पर पनीर को तो पनीर हार्ड पड़ जाएगी। बहुत लोग कहते हैं कि हमारी पनीर हार्ड हो गई, तो वो इसी रीज़न की वजह से होता है। पैन में जो हल्का सा घी बचा था उसमें मैंने कसूरी मेथी और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दिया है। और अब ये घी वाला तड़का जाएगा हमारा palak paneer में। ऊपर से एक दो चम्मच घर की बनी हुई दूध की मलाई ऐड कर देंगे और थोड़ा सा गरम मसाला। और ये हमारी डिलीशियस palak paneer बनकर के तैयार है, मतलब मसाला पनीर पालक बनकर के तैयार है। बहुत ही डिलीशियस लगती है खाने में। अभी नवरात्रि चल रही है तो बहुत सारे लोग प्याज लहसुन नहीं खाते हैं, तो आप एक बार इस तरह से palak paneer बना करके देखिएगा, आप अपनी उंगलियां चाट जाइएगा, ये मेरा दावा है। साथ में मैंने बनाई यहाँ पर आज थोड़ी मोटी मोटी रोटी जो कि बहुत स्वादिष्ट लगती है palak paneer के साथ, क्योंकि palak paneer एकदम गरम गरम फुलकों के साथ बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है मुझे। वैसे आप चाहें तो इसे पराठा, नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये palak paneer बन करके तैयार होती है। मस्ट ट्राई वाली रेसिपी आप ज़रूर से इस तरह से एक बार palak paneer घर में बना करके देखिए। मेहमान आते हैं ना तो एकदम खुश हो जाएंगे खा करके। वैसे palak paneer बनाने में बहुत ही कम मेहनत लगता है और आप घर में पनीर बनाएंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा लगता है टाइम, लेकिन स्वाद एकदम नेक्स्ट लेवल का आता है। तो कैसी लगी आज की ये palak paneer की रेसिपी बिना प्याज लहसुन, मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा।